क्वेश्चन नंबर टू, इसमें दिया हुआ है opening stock, purchase, wages, audit fees, repair, repair house property का दिया हुआ है जो कि नहीं आएगा PGBP में। General charges, commission of regional loan, bad debt reserve, bad debt reserve भी PGBP में नहीं आता है। फिर bad debt, interest on capital, contribution to staff welfare fund, ये भी PGBP में नहीं आता है। प्रोविज़न फॉर income tax ये भी नहीं आता है। और डेप्रिसिएशन अलाउ, तो ये तो अलाउ लिख दिया है तो ये आएगा। और नेट प्रॉफिट इसे सबसे ऊपर PGBP में लिखेंगे। फिर सेल्स तो आएगा, फिर रेंट ऑफ प्रॉपर्टी, तो प्रॉपर्टी का है ये रेंट है इसलिए ये PGBP में नहीं आएगा। फिर क्लोजिंग स्टॉक बताया है और बोला है you are required to compute his total income. इसने कहा है टोटल इनकम कैलकुलेट करना है for the assessment year twenty twenty one. तो इसके लिए हमको सबसे पहले एचपी बनाना पड़ेगा और उसके बाद क्योंकि इसमें एचपी का भी कैलकुलेशन दिया हुआ है तो हमको एचपी बनाना पड़ेगा, फिर PGBP, तब हमारा टोटल इनकम आएगा। Question number two, compute of total income for the assessment year twenty twenty one. Income from house property, इसमें rent for house property actual rent आ जाएगा पंद्रह हज़ार। डिडक्शन इसमें हम क्योंकि सिर्फ इसमें एक्चुअल रेंट दिया था कि एक हाउस प्रॉपर्टी है जिसमें से रेंट हमको मिल रहा है करके क्वेश्चन में पंद्रह हज़ार का, तो उसको अपन एक्चुअल रेंट मान लेंगे। अब डिडक्शन जो स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलता है एनुअल वैल्यू पे, तो इसमें तो कुछ भी नहीं था, एक्सपेक्टेड रेंट या कुछ भी नहीं, एचपी हम पढ़ चुके हैं। तो इसमें स्टैंड जो स्टैंडर्ड डिडक्शन है वो पंद्रह परसेंट का ही तीस परसेंट पंद्रह हज़ार का ही तीस परसेंट हम स्टैंडर्ड डिडक्शन निकालेंगे। तो यहाँ पर टोटल तो वो आ जाएगा चार हज़ार पाँच सौ। अब पंद्रह हज़ार में से चार हज़ार माइनस कर, चार हज़ार पाँच सौ माइनस करेंगे तो आ जाएगा दस दस हज़ार पाँच सौ, जो हमारा इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी होगा। अब हमको PGBP निकालना है, यानी कि प्रॉफिट और gain from business. Net profit question में दिया हुआ था, नेट प्रॉफिट दो लाख पचास हज़ार, तो वही नेट प्रॉफिट हम लेंगे। उसके बाद रिपेयर दिया था हाउस प्रॉपर्टी का, तो वो नहीं आता PGBP में, लेकिन उसमें ऐड कर दिया गया है, इसलिए हमको यहाँ पे दो लाख माइनस करना होगा, प्लस करना होगा। फिर बैड डेब्ट भी दिया, रिजर्व भी दिया था तो वो भी प्लस होगा। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ये भी नहीं आता, इसलिए ये भी प्लस करेंगे। Contribution to staff welfare fund ये भी प्लस करना पड़ेगा। रिजर्व फॉर income tax ये भी हमको प्लस करना पड़ेगा। सबका टोटल करने पे हमारा आ जाएगा सत्रह हज़ार। और रेंट ऑफ प्रॉपर्टी, यहाँ पे हमारे इनकम साइड पे रेंट दिया हुआ था, रेंट रेंट ऑफ प्रॉपर्टी दिया हुआ था, तो हमको ये रेंट ऑफ प्रॉपर्टी जो था वो हमको माइनस करना पड़ेगा पंद्रह हज़ार। तो दो लाख पचास हज़ार में से जब हम सत्रह हज़ार प्लस करेंगे और पंद्रह हज़ार माइनस करेंगे तो हमारा आ जाएगा दो लाख दो लाख बावन हज़ार यानी कि two lakh fifty two thousand. ये हमारा होगा इनकम फ्रॉम business. अब ये हमारा हाउस प्रॉपर्टी का इनकम हो गया और ये हमारे business का इनकम हो गया। तो जब हम दोनों को जोड़ देंगे दस हज़ार पाँच सौ को और two lakh fifty two thousand को, तो हमारा टोटल इनकम आ जाएगा two lakh sixty two thousand five hundred. ये हमारा टोटल इनकम है। Question number three, Messrs Rajesh Kumar एवं सन सन्स एक गेहूं के व्यापारी हैं, वीट business चलाते हैं। उन्होंने साबुन और तेल कंपनी की भी एजेंसी है जिनके विक्रय से उन्हें निश्चित प्रतिशत का कमीशन मिलता है। फिर इकतीस मार्च दो हज़ार बीस को समाप्त होने वाले गत वर्ष के आय कर अधिकारी को निम्नांकित विवरण है। सबसे पहले उनको साबुन कंपनी से कमीशन मिला चालीस हज़ार, तेल कंपनी से उनको पचास हज़ार कमीशन मिला और कंपनी समाप्त होने पर तेल कंपनी से क्षतिपूर्ति की राशि एक लाख उन्हें मिली। गेहूं की बोरियां पाँच सौ बोरियां दो सौ पचास रुपये में खरीदी और चार सौ बोरियां उन्होंने बेच दी, यानी कि यहाँ पे उन्होंने पाँच सौ बोरियां नहीं बेची हैं। तो हमारा जो स्टॉक इसमें निकलेगा वो पाँच सौ क्लोजिंग स्टॉक सौ बोरियों का निकलेगा, क्योंकि पाँच सौ थी और उन्होंने चार सौ बोरियां बेच दी, यानी कि सौ बोरियां अभी भी बची हुई हैं। और दुकान का खर्च आया है छब्बीस हज़ार पाँच सौ। अब इसमें उन्होंने क्या क्या चीज़ें प्रॉफ पी एल में लिया है, तो राजेश कुमार ने लड़के के विवाह के लिए चार हज़ार पाँच सौ लिया, जो कि PGBP में नहीं आता है। कैलेंडर और डायरी की लागत ये आ जाएगा। रहने के लिए मकान का मरम्मत तो ये भी PGBP में नहीं आएगा। मनोरंजन का वह एंटरटेनमेंट एक्सपेंस तो आती है। फिर बिना कस्टम चुकाए माल लाने पर दंड, यानी कि ये ब्रिच ऑफ लॉ है, कानून तोड़ने का दंड लगा है, तो ये प्लस हो जाएगा। फिर टाइपराइटर खरीदने के अग्रिम चुकाए, टाइपराइटर खरीदने का तो ये तो हमारा कैपिटल है, तो कैपिटल का इसमें कैलकुलेशन हम नहीं करते हैं, इसलिए ये भी प्लस हो जाएगा। अब हमको बोला है कि PGBP का कैलकुलेशन करना है। सबसे पहले हम इसमें ट्रेडिंग अकाउंट बनाएंगे, क्योंकि ट्रेडिंग अकाउंट में आ, बोला था ओपनिंग, मतलब वो बेचा है क्योंकि, इसलिए ओपनिंग स्टॉक इसमें कुछ भी नहीं लिखेंगे। हम परचेस किए थे पाँच सौ बोरी, आ, तो पाँच सौ बोरी हम परचेस किए थे दो लाख पचास हज़ार में, हमने बेच दिया दो लाख चालीस हज़ार में, और क्लोजिंग कितना बचा होगा, पाँच सौ बोरी खरीदे थे, चार सौ बोरी बेच दिया, यानी कि सौ बोरियाँ बची होंगी। और क्योंकि दो लाख पचास हज़ार है तो दो लाख पचास हज़ार और पाँच सौ बोरी खरीदी थी तो दो लाख पचास हज़ार डिवाइडेड बाय पाँच सौ कर दोगे तो आपको पता चल जाएगा कि एक बोरी की कीमत कितनी है, पाँच सौ। इसलिए हम यहाँ पे लिख रहे हैं सौ इंटू पाँच सौ, तो यहाँ पे आ जाएगा कितना, पचास हज़ार गुणा करने पे। अब इन दोनों का दो लाख चालीस हज़ार और दो लाख पचास हज़ार को जोड़ने पर आ जाएगा दो लाख नब्बे हज़ार, और दो लाख नब्बे हज़ार में से जब हम दो लाख पचास हज़ार को माइनस करेंगे तो बैलेंस आ जाएगा चालीस हज़ार, जो हमारा ग्रॉस प्रॉफिट है। फिर ग्रॉस प्रॉफिट हम इधर पे बैलेंस कैरी डाउन करेंगे इसका, और एक्सपेंस बोला था कि छब्बीस हज़ार पाँच सौ हो रहा है, तो जब हम चालीस हज़ार में से छब्बीस हज़ार पाँच सौ माइनस कर देंगे तो हमारा नेट प्रॉफिट आ जाएगा तेरह हज़ार पाँच सौ।
अब हम कंप्यूटेशन करेंगे तो कंप्यूटेशन के लिए सबसे पहले नेट प्रॉफिट हमको पता, हमने निकाल लिया है तेरह हज़ार पाँच सौ, तो तेरह हज़ार पाँच सौ हम लिख लेंगे। एक्सपेंस ऑन मैरिज ये तो नहीं आता इसलिए हम इसको ऐड कर दिए। Repair of residential house, residential house का रिपेयर नहीं आता इसलिए उसको भी प्लस कर दिया। Penalty for breach of law, कानून तोड़ने पे लॉ उसको पेनल्टी लगा है इसलिए वो भी प्लस हुआ। Purchase of typewriter, typewriter ये कैपिटल का परचेस है इसलिए इसे भी प्लस करना पड़ा। टोटल पूरा प्लस करने पे आ जाएगा दस हज़ार छः सौ। ये हमारा taxable income from wheat business है, सिर्फ वीट बिजनेस के बारे में ये हमारा इसका टोटल आ जाएगा दस हज़ार छः सौ प्लस तेरह हज़ार पाँच सौ करेंगे तो आ जाएगा चौबीस हज़ार एक सौ। ये हमारे वीट बिजनेस का टोटल इनकम है। लेकिन शुरू में उसने कहा था कि कमीशन मिल रहा है शॉप एंड ऑयल कंपनी से, शॉप सोप कंपनी से उसको मिल रहा है चालीस हज़ार और ऑयल कंपनी से मिल रहा है उसको पचास हज़ार, यानी कि टोटल उसको मिल रहा है नब्बे हज़ार। अब कंपनसेशन निकालेंगे टर्मिनल ऑफ बिजनेस, तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा एक लाख रुपए, जो कि वो दिया हुआ था कंपनसेशन बुक क्वेश्चन में। तो हम इसमें से ये दो चौबीस हज़ार एक सौ, नब्बे हज़ार और एक लाख को जब प्लस करेंगे तो आ जाएगा दो लाख चौदह हज़ार एक सौ, जो हमारा टोटल इनकम फ्रॉम बिजनेस होगा और हमारा आंसर भी।